बट मैं यहाँ पर दो मारुति की गाड़ियों का कंपैरिजन करूंगा। देखिए, एक Alto आती है जो कि हमारा पहला प्यार है, पांच लाख रुपए के बजट में यार Alto से अच्छा क्या ही मिलेगा, ये सोच करके हम लोग Alto ले लेते। लेकिन वहीं मारुति आपको कुछ और भी गाड़ियां देती है जैसे कि S-Presso. तो चलिए S-Presso में और Alto में कंपैरिजन करते हैं, जानते हैं कि दोनों लेनी है तो कौन सी ली जाए पहले। साढ़े चार पांच लाख के बजट में कौन सी ज्यादा। शुरुआत से पहले बस इतना चाहूंगा कि सब्सक्राइब कर दें चैनल को, फिर हम लोग फाइनल होते तक इस वीडियो में आपको पक्का पता चल जाएगा कि गाड़ी कौन सी लेनी है। तो दोस्तों यहाँ पर S-Presso की बात करें तो गाड़ी का एक VXI variant है जो लगभग साढ़े चार लाख रुपए एक शोरूम में आता है, यानी कि पांच लाख रुपए में आपको ऑन रोड मिल जाएगा। आप चाहें तो LXI भी ले सकते हैं जो लगभग सवा चार लाख रुपए का है, जो पौने पांच लाख में कंप्लीट हो जाता है। लेकिन मैंने VXI क्यों लिया, क्योंकि ये Alto के टॉप एंड वेरिएंट जो कि VXI plus है उससे लगभग दस बीस हजार रुपए का फर्क मिलता है और आपको VXI मिल जाता है S-Presso. Alto में टॉप एंड वेरिएंट ले रहे हैं VXI plus जो कि 800 सीसी Engine के साथ आता है। इन दोनों को कंपेयर करते हैं कि आप अगर लेना चाहेंगे तो पांच लाख के बजट में इन दोनों में से कौन सी चूज करें। सबसे पहला पॉइंट दोस्तों हमारा आता है Engine का। तो Engine की अगर बात करेंगे, S-Presso में एक लीटर का K10B engine लगा हुआ है मारुति का, जो कि आपको 67 bhp की पावर और लगभग 90 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोवाइड करता है, यानी गाड़ी अच्छी खासी परफॉर्म करती है। वहीं Alto की बात करें तो सात सौ छियानवे सीसी का Engine लगा हुआ है, 47 bhp की पावर और 69 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि एक एंटर इस मार्केट में आप एंटर कर रहे हैं ना, तो एंट्री लेवल कार्स के लिए ठीक ठाक सा नहीं कहूंगा मैं, बहुत कम कहूंगा। मतलब बैलगाड़ी की तरह इसका पावर और टॉर्क है, बुरा मत मानिए, बट एक्चुअली काफ़ी कम है। पर हाँ, माइलेज आप सोच रहे हैं कि छोटा Engine है तो माइलेज तगड़ा देगा। Alto लगभग 22 का माइलेज आपको क्लेम करती है और सिटी के अंदर गाड़ी 18 का माइलेज, 18 या 19 का निकाल भी देती है। बट यार S-Presso की बात करें तो 21 का माइलेज क्लेम करती है कंपनी और लगभग 18-19 मुझे S-Presso दे रही है जिसमें मैं बैठा हुआ हूँ, तो मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। और ये तो ऊपर से AMT है, अगर मैनुअल की बात करें तो और थोड़ा अच्छा मिल जाता है। तो Engine में यार अगर बात करें तो इस Price रेंज में ज़्यादा अच्छा मुझे S-Presso लगता है, एक पॉइंट मैं उसे देना चाहूँगा। लास्ट में कैलकुलेट करते हैं कि इसको कितने पॉइंट मिलते हैं। पहला Engine के लिए पॉइंट मिल गया है S-Presso. सेकंड चलते हैं हम लोग टायर्स की तरफ। अगर आप ऐसी जगह पर रहते हैं दोस्तों जहां पर छोटी गलियां हैं, रोड पे ज़्यादा खड्डे हैं, मतलब आप आ, वैसे इंडिया में ज़्यादातर रोड्स आपको भी खड्डे वाले मिलेंगी, तो आपको चाहिए कि अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस हो और आपकी गाड़ी उनको क्रॉस कर सके। टायर की चौड़ाई, टायर की जो ऊंचाई है वो भी काफ़ी मायने रखती है, क्या प्रोफाइल है टायर की वो भी मायने रखती है। तो दोस्तों S-Presso में 165/70 R14 के टायर्स मिलते हैं, 14 इंच के टायर मिलते हैं, रेडियल टायर मिलते हैं और प्रोफाइल भी काफ़ी तकड़ी मिलती है। वहीं बात करते हैं अगर Alto की, 145/80 R12 के टायर मिलते हैं, 12 इंच के टायर, जो कि अब देखने काफ़ी बहुत रेयर केस हो गया कि 12 इंच के टायर पहले देखे कर, देखा करते थे हम लोग, बट अभी 12 इंच के टायर बहुत कम मिलते हैं, तो वो एक एंटीक पीस की तरह आप ले सकते हैं Alto में। लेकिन आपको बता दूं छोटे मोटे गड्ढे भी उसके अलाइनमेंट को बहुत प्रॉब्लम पहुंचा सकते हैं, क्योंकि टायर प्रोफाइल भले 145/80 80 है, बट उतनी अच्छी नहीं रहेगी और आपको समय समय पर अलाइनमेंट का काम आ सकता है। तीसरी बात करते हैं हम लोग, तो यहाँ पर भी मैं पॉइंट देना चाहूंगा s-Presso को कि वहां पर टायर आपको अच्छे मिल रहे हैं। तीसरी बात करते हैं हम डायमेंशंस और कैपेसिटी की। यार s-Presso Alto के मुकाबले लगभग 12 सेंटीमीटर लंबी है, लगभग 5 एम एम से चौड़ी है और 10 सेंटीमीटर ऊंची है, तो आपको कैबिन स्पेस जो है बहुत अच्छा मिल जाता है। Alto के मुकाबले जब आप s-Presso में बैठते हैं तो आपको एक खुला खुला सा माहौल मिलता है, आपको एक ज़्यादा कैबिन स्पेस मिलता है, 5 लोग फिट हो सके इतनी जगह है। मेरे जैसे थोड़ा फंस के बैठेंगे, ऑब्वियस है कि आप एक hatchback में बैठे हुए हैं, बट हाँ बैठ सकते हो। Alto में 5 लोग बैठना यानी कि बहुत परेशानी हो जाती है। साथ ही साथ बूट स्पेस जो है वो Alto का 177 लीटर का है, जबकि ये गाड़ी आपको 241 लीटर का बूट स्पेस देती है जो कि s-Presso कहला रही है। तो सामान भी ज़्यादा कैरी कर सकते हो। Price रेंज में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, Price रेंज में लगभग 20,000 का डिफरेंस है। तो यहाँ पर भी जो पॉइंट है वो हमारी s-Presso लेकर जाती है कैबिन स्पेस के मामले में, डायमेंशंस के मामले में, ऊंचाई के मामले में। साथ ही साथ ग्राउंड क्लियरेंस इसका 180 का है, 180 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस ये गाड़ी प्रोवाइड करती है, जबकि Alto सिर्फ 140। तो जैसे मैंने कहा था कच्चे रास्तों पर चलाना है, गड्ढों वाले रास्तों पर चलाना है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम Alto में होगी। ये गाड़ी निकल जाएगी, आराम से निकल जाएगी, टायर भी तो बड़े हैं। बात करते हैं दोस्तों एक्सटीरियर की, एज इन लुक्स की। लुक्स वाइज हाँ आपको Alto पसंद आ सकती है क्योंकि काफ़ी कन्वेंशनल डिज़ाइन है, पुराना डिज़ाइन है और हम लोग बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं उस गाड़ी को। लेकिन दोस्तों जैसे समय के साथ आगे बढ़ेंगे तो एक एसयूवी वाला लुक आपको s-Presso दे देती है। हाँ कुछ लोगों को पसंद नहीं आ सकती है कि छोटी एंडेवर दिखती है, छोटी फॉर्च्यूनर दिखती है, बट एक बार ओन कर लेते हो ना यार तो डिज़ाइन पसंद आ ही जाता है। टायर बड़े हैं, दिखने में ज़्यादा अच्छी है, लाइटिंग वगैरह काफ़ी तगड़ी सी दे रखी है, तो गाड़ी ओवरऑल बहुत बढ़िया नजर आती है। अगर आप अपने हिसाब से सोच सकते हैं कौन सी आपको ज़्यादा अच्छी लगती है, आपको थोड़ी डिसेंट Alto दिख सकती है, थोड़ी स्पोर्टी s-Presso दिख सकती है, बट मेरे हिसाब से मुझे s-Presso ज़्यादा पसंद आने लगी क्योंकि मैं इसे चला रहा हूँ। फीचर्स वाइज बात करेंगे तो दोनों गाड़ियों में मैनुअल एसी आपको मिल जाता है, यहाँ पर ऑटोमेटिक का कोई चीज़ नहीं है। गाड़ी की जो ड्राइवर सीट है वो 4 वे एडजस्टेबल है, आगे पीछे कर सकते हो दोनों गाड़ियों में, और टिल्ट एडजस्टमेंट भी आपको मिल जाता है। को ड्राइवर के लिए भी सेम चीज़ आपको मिलेगी। पीछे के सीटों पर आपको देखिए कोई रियर एसी वेंट्स तो नहीं लगे हुए हैं, ना ही कोई चार्जिंग स्लॉट पीछे की तरफ दिया गया है। सामने की तरफ आपको यूएसबी चार्जिंग जरूर मिल जाती है। गाड़ी के अंदर म्यूजिक सिस्टम आपको मिल जाता है, 2 स्पीकर आपको गाड़ी दे देती है जो कि अच्छा खासा साउंड प्रोवाइड करते हैं, डिसेंट साउंड प्रोवाइड करते हैं। और डैम्पिंग वैम्पिंग करा लोगे तो और ज़्यादा मजा आ जाएगा यार, डैम्पिंग में खर्चा कितना आता है। तो दोस्तों फीचर में और बात आती है पावर विंडोज़ की, तो दोनों गाड़ियों में सामने पावर विंडोज़ हैं, पीछे जो है मैनुअली आपको ऑपरेट करनी होगी, जो Alto के को मैं धन्यवाद दूंगा कि भाई Alto के अंदर भी वो है। दोस्तों Alto में आपको इंटरनली एडजस्टेबल ORVM मिल जाते हैं, लेकिन क्योंकि आप एक वेरिएंट कम ले रहे हैं s-Presso में, तो यहाँ पर आपको एक्सटर्नली ही उसको एडजस्ट करना पड़ता है ORVM को, जो कि फीचर वाइज थोड़ा सा कम होगा। तो ऑब्वियसली फीचर आपको थोड़े से कम मिलते हैं, लेकिन इतना कोई बड़ा पहाड़ नहीं है कि फीचर आपको बहुत ही कम मिल रहे हैं। फीचर वाइज मैं यहाँ पर दोनों गाड़ियों को बराबर रखना चाहूँगा। कुछ फीचर्स आपको S-Presso में अच्छे मिल जाते हैं, कुछ फीचर्स आपको उसमें Alto में अच्छे मिल जाते हैं। एंटरटेनमेंट वाइज अगर देखेंगे तो एंटरटेनमेंट के मामले में हाँ आपको Alto V X I plus, Android Auto और एप्पल कारप्ले की कनेक्टिविटी दे देती है, जो कि आपको वी एक्स आई S-Presso में नहीं मिलते हैं और जो कि अलग से लगाए नहीं जा सकते हैं, जो कि थोड़ी प्रॉब्लमेटिक हो जाती है चीज़। बट ठीक है, अगर आप अपने लिए गाड़ी ले रहे हैं और अच्छा स्पेस आपको चाहिए, अच्छा Engine आपको चाहिए, तो वो चीज़ से आप कर सकते हैं। Android Auto Apple CarPlay connectivity बाहर से हो जाती है, बट वो थोड़ा सा गलत काम होता है, उसमें ई सी यू वगैरह में छेड़छाड़ करनी होती है, इसलिए लोग करके नहीं देते, कंपनी करके नहीं देती अपने तरफ से। अपना फ़ोन जो है वो यहाँ पर एडजस्ट कीजिए या फिर कोई एक्सटर्नल आप वो लगा सकते हैं, स्क्रीन लगा सकते हैं। ओवरऑल अगर आप बात करेंगे तो लगभग चार पॉइंट्स लेकर जाता है S-Presso, एक पॉइंट पर टाई होता है फीचर पर, और एंटरटेनमेंट के मामले में आपको Alto थोड़ी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। तो विनर हो जाता है भाई S-Presso, सीधी सी बात है। Engine अच्छा, आपको चलाने में मजा आएगा, गाड़ी खरीद रहे हैं आप, कोई सिस्टम नहीं खरीद रहे हैं जिसको आपको यूज़ करना है, कंप्यूटर नहीं खरीद रहे हैं यहाँ पर, तो गाड़ी के हिसाब से S-Presso ज़्यादा अच्छी होती है। I hope मैंने आपके जो सारे डाउट्स हैं S-Presso Alto को लेकर के वो क्लियर करे होंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में आप बताइए कुछ पॉइंट्स अगर आप ऐड कर सकते हैं तो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई कार्स के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।